कुछ तो लोग कहेंगे लोग को साथा में जहना सब को बोलना चाहती हूं कि हम आपको पीछे नहीं चला रहे हम चाहते हैं आप हमारे बगल में हमारे साथ साचन इस सदन की शोभा तभी तख है जब तब पक्ष और विपक्ष साथ में यहां पर बैठता है जो देश विक्सित हो चुके हैं उसका कारण भी हमें साथ साथ मौका मिला है आप सोचिए आपको इससे दुख हो रहा है और 75 वर्षों पर हम इंतजार कर रहे थे कि हमें यह मौका मिले देश का विकास तभी होगा जब देश में नारी का विकास होगा दिन की रोशनी गुजर गई ख्वाबों को बनाने में रातों की नील गुजर गई बच्चों को सुलाने में जिस घर में मेरे नाम की तक्ती भी नहीं जिस घर में मेरे नाम की तक्ती भी नहीं सारी उमर गुजर गई उस घर को सजाने में आज अधादी के 75 वर्षों में पहली बार देश की सबसे बड़ी सदन उत्रफ देश की सदन में सिर्फ और सिर्फ महिला विधायकों को बोलने का आपने उसर दिया मैं उसके लिए आपको हिर्दय से धन्यवाद करती हूँ मैं धन्यवाद करना चाहूँगी समाजवादी पार्टी के राश्री अध्यक्ष्री अध्यक्ष्री अखिले श्यादो जी का आधायनिय दिम्पल भावी का जिनकी प्रोग्रेसिव सोच के कारें और विपक्ष में हो हमारी समाजवादी पार्टी की सोच को जो सोच कहती है कि नेप्रित्व का कोई जेंडर नहीं होता नेप्रित्व का होता है एक विचार एक सोच एक विचार भारा जिससे आप लोगों को खुद से जोड़ते हैं राममनोहर लुहिया जी ने कहा था देश का विकास तभी होगा जब देश में नारी का विकास होगा जब नारी विकास करेगी तभी देश का विकास होगा आज से कई सालों पहले जब अध्यव जी आग मेरे पिता उनके सहपाटी जब स्कूल में जाया करते थे तो वहां पर पढ़ाया जाता था कि तीन प्रकार के देश होते हैं विकसित देश विकास सील देश और आविकसित देश और तब वो अपने अभिवावकों से पूछते थे कि हमारा देश विकास सील की शेडी में आता है ये कब तक विकसित हो जाएगा तो उन्हें कहा जाता था कुछ नहीं आज से 18 सालों में हमारा देश विकसित हो जाएग अद्यक जी आपके बाद हमने भी स्कूल की पढ़ाई की, हमने भी स्कूल जाना शुरू किया और हमें भी वही पढ़ाया गया और हमने भी जब ये पूछा सवाल तो हमें भी वही उत्तर मिला आज एक नई जनेरेशन स्कूल जाने को तैयार है लेकिन आज ये देश अपना जवाब नहीं बदल पाया है क्या हमने कभी इस बात पे मन्थन किया है आज ये जो special session गुलाया गया है ये सत्र ही उसका जवाब है कि आज जो हम 403 वधायकों में सिर्फ और सिर्फ 47 महिला विदायक हैं वो उसका जवाब है कि जिसकी वज़े से आज हमारा देश विकास शीर से विकसित देश नहीं हो पाया है मैं आज बताना चाती हूँ कि अगर हम देश में देखें कि महिलाओ का राजनिती में नित्रत्व के पर्संटेज को निकाले तो सिर्फ और सिर्फ 9 प्रतिशत महिलाए हैं जो पूरे देश में जन्ततिनिधी के रूप में अपना नित्रत्व कर रही है और इस आकड़े को अगर हम किसी भी डवलप कंट्री से कंपेर करें तो वहाँ पे जो देश विक्सित हो चुके हैं उसका कारण भी हमें साफ साफ समझ में आ जाता है कि वहाँ पे अगर राजनिती में महिलाओ का अगर हम देखें कि क्या कॉंट्रिबूशन है तो वो 30 सतिशत तक पहुँच चुका है और हमें भी अब इस पे विचार करना जरूरी है और इस सब्दन के माध्यम से मैं आगरा करना चाहूंगी कि महिलाओ को हर छेत्र में आरचन देने की जिम्मेदारी इस सरकार को उठाने चाहिए इस सदेश को उठाने चाहिए और इस देश को उठाने चाहिए बाबा भीम राओं वेपकर जी ने कहा था कि मैं किसी भी समाज की जो प्रविती है उस समाज की महिलाओं की प्रविती से मापता हूँ और आज मैं ग्रामी रंचल से आती हूँ और जब वहाँ पे हम अपनी दलित समाज की बेहनों को देखते हैं तब हमें ये महसूस होता है और साथ में बहुत गलानी भी होती है कि आज हमारा देश कहां पे है आज क्या कारण है कि हमारा देश आगे नहीं बढ़ पा रहा है चाहे राजनितिक छेतर हो या समाजिक छेतर हो चाहे मा हो या बहन हो या पतनी हो या बेटी हो अधिकार जगर में भारत देश में हमें निर्ने लेने की आजावी नहीं आज जब महिलाए राजमीती में आना चाहती हैं तो कई प्रकार की कठनाईयों का सामना करना पड़ता है और उसे एक छोटा सा शेर है जो मैं बोलना चाहूंगी कौन बदन से आगे देखे औरत को सबकी आखें गिरवी हैं इसी नगरी में आज आज भी अगर औरत कुछ अच्छा नहीं कर पाती है तो आज हमें सुनने को मिलता है यह तो औरत है इतना बड़ा दाइत वह इसे दे दिया कहां से कर पाती है और अगर किती तरीके से वो औरत अच्छा कर जाती है तो उसे कहते हैं अच्छा ऐसे कैसे अच्छा कर दिया ऐसा क्या किया होगा उसमें इस सोच को बदलने की जरूरत है मैं इस सोच के लिए ये बोलना चाहूँगी कि आज इस देश को इस देश को एक मकसद के साथ हमारे प्रदेश की और देश के महिलाओं को बढ़ाने के लिए सोचना होगा स्वामी विवेका नन जी ने कहा थी कि अगर किसी मकसद के लिए खड़े हो तो एक व्रिक्ष की तरह खड़े और गिरो तो एक बीज की तरह ताकि दुबारा से उप करके उसी मकसद के लिए दुबारा से जब लड़ा हो मैं अध्यव जी आपसे कहना चाहती हूँ हमें special opportunities, special sessions नहीं चाहिए आज पार दिन के सत्र में एक दिन सिर्फ और सिर्फ महिला विधायकों को मिला है कई सारे लोगों के जिने दुखो रहा होगा कई सारे लोगों के जिनको आपती हो रही होगी लेकिन नहीं कहना चाहती हूँ कि आज पाच दिन के सदन में हमें एक दिन का मौका मिला है आप सोचिए आपको इससे दुखो रहा है और 75 वर्षों से हम इंतजार कर रहे थे कि हमें ये मौका मिले 75 वर्षों के हम इंतजार कर रहे हैं आज भी उत्रपिदेश के लावा बाकी सदन में जहां जहां ये ओवाज जाएगी मुझे लगता है अध्यवजी वहाँ पर भी इसको शुरू किया जाएगा और इसके लिए मैं तहे दिल से आपको धन्यवाद करना चाहूंगी अपने राष्टे अध्यवजी को धन्यवाद करना चाहूंगी और मैं ये भी कहना चाहती हूँ जब सदन में महिलाओं को बराबर का हक मिलेगा तब ही जाकर के जनपद में जो बैठे हुए अधिकारी हैं वो भी हमें सीरियसली लेंगे मैं आपको एक घटना बताना चाहती हूँ मचली शहर विधान सभा जौनपड जनपड में 9 विधान सभाए हैं उसमें से मैं मचली शहर से विधायक चुन करके आई हूँ इसलौती महिला विधायक और मेरे यहां की जो रोडों की स्थिती है वो बहुत ही खराब मैंने पिछले सदन में भी उन बातों को उठाया था और बड़ी मिश्किल से एक रोड है जो स्विक्रित होके बननी शुरू हुई जब वो रोड बनी तो उस पर जब शील पट लगा तो उस पर हमारे जो नेबर के हमारे पडोसी विधायक है उनका नाम लिख करके आ गया तो आज अधिकारियों की भी यह सोच है कि अरे यह महिला है यह क्या कर लेगी हमें इसको बडलना होगा हमें इसे बडलना होगा मैं जरकार करोंगी की परीजी की जो सोच पे अंकुश लगाया जए साथी तर मैं अपनी महिलाओ को भी कहना चाहूंगी कि यह वक्त आ गया है कि हमें आगे बढ़ना होगा हमें देश का प्रातिनी भी बढ़ना होगा हमें आगे बढ़ करके देश को तरकी के रास्ते पे लेके जाना होगा अब हमें ये नहीं सोचना है कि लोग क्या कहेंगे और समाज क्या कहेगा क्योंकि कुछ तो लोग कहेंगे लोगों कादा में केहना पर अब हमको चुप नहीं रहना मैं साथी साथ ये भी बोलना चाथी हूँ कि आज हम भातिया बड़े आध्हुनिक बनते हैं हर बात पे बड़ी बेबाकी से चर्चा करते हैं लेकिन जब बात आती है महिला के शशक्ति करन की तो ना जाने हम क्यों चुप पी साब लेते हैं हम क्यों भूल जाते हैं कि भारत की आजादी में महिलनाओं का बलिदान कहीं से कम नहीं था चाहे वो रानी लक्ष्मी भाई रही हो चाहे वो जलकारी देवी रही हो चाहे महरानी अहिल्या भाई होलकर रही हो चाहे जोतिबाब पूले जी रही हो और साथी साथ चाहिए वो मातंगी रेवी रही हो जिनोंने बंदे मात्रम कहते कहते अपने प्राणों की आहुती देते चाहिए वो कलत लता रही हो जिनोंने 17 साल की उमर में हात में राश्री ध्वज को लिए वीरगती को प्राप्ठ हो गई हो हमें उन बातों को नहीं भूलना चाहिए और शायद इनी बातों को भूलने की वज़े से आज महिला एक तीछे छूटती चली जा रहे हैं मैं आज इस सद्धन के माध्यम से ये कहना चाहती हूँ मैं ग्रामी नंचल से आती हूँ और वहाँ पर मैंने कई बार सुना है तो मैंने कहा कि इहां से एक मेसेज देना बहुत जरूरी है बहुत सारे लोगों को यह था लगता है कि हम महिला के टतिनेजित में पीछे उसके चल रहे हैं हम कैसे महिला के पीछे चल सकते हैं तो मैं उन सब को बोलना चाहती हूँ कि हम आपको पीछे नहीं चला रहे हैं हम चाहते हैं आप हमारे गगल में हमारे साथ साचर अलबर्ट कामू ने कहा था I don't want you to leave me I don't want you to walk behind me I want you to walk by my side और यही हमारी सोच है और मैं मानती हूँ कि इस पड़न में बैटी सारी जितनी भी महिला जनकती निदी हैं उनकी भी यही सोच है मैं धन्यवाद करना चाहूँगी आदर्निया मुख्य मंत्री जी को कि जिस दिन मौनसून का पहला सत्र था उस दिन हमें अंदर नहीं आने दिया मैं पूछना चाहूँगी हमारी पक्ष के विधायक गन से दिल पे हाथ रख के बताईए क्या आपको अच्छा लग रहा था यहां की सारी सीटे खाली थी इस सदन की शोभा तभी तख है जब तब पक्ष और विपक्ष साज में यहां पे बैठता है जब तब पक्ष और विपक्ष साज में बैब बैठता है तब ही तक हमारा लोक तंत्र मजबूत है पार जिस दिन यहां से विपक्ष जट जाएगा उस दिन लोक तंत्र की धज़ियां और जाएंगी और उसी प्रकार से मैं कहना चाहूँगी वारें यहां मैं मनत्री जी को बताना चाहिए यह बैरून को बना करते हैं आप अपनी बात झाले धन्यवाद अजिरोग्या नहीं सर नहीं हुआ अभी को बहुत लगए अभी देकर आप अध्याश्वी मैं ये खागे जिन को धन्नेवाद कर रही थी कि जैसे कि हमें आने नहीं दिया तो उस से यहां में आपके policies की पर्षियां बट रही थी तो मैं बहुत-बहुत धन्नेवाद सकत करना चाहोगी कि यह ज़ित इसकी पर्षियां हमें भी मिली तो मैं उसके बारे में बताना चाहती हूँ उसमें आपने विवा के लिए कन्या अनुदान देने का एक संकर्प लिया है कोरुना काल में बहुत सारे गरीब परिवार अपने बच्चों की शादी नहीं कर पाए वो गरीब माता पिताओं ने अभी कुछ महीने पहले जब शादी का सीजन था तब वो अपने बच्चों की शादी कर रहे थे मेरे विधान सबा से ना जाने कितने परिवार हैं जोनों ने उस अलोदान पे आख लगाए बखे हुए थे और आज वो शादी को बीते हुए 4-5-6 महीने हो चुके हैं और आपका अनुदान नहीं आया है और जब आपकी अभीकारी से बात करते तो वो कहते हैं मैडम हमारे पास कोई बचटी नहीं है इसके लिए तो मैं कहना चाती हूँ कि आपकी पॉलिटी जिर्फ कागजी है उन पॉलिटी का जमीन पे कोई भी कहीं पे कोई रिकॉर्ड नहीं है मैं आज कहा गया मानेरिय मुख्य मंत्री जी द्वारा कि हम अपने जो भी हमारी प्रॉब्लम से उन्हें बता सकते हैं और एक सकरात्मक तरीके से इस पर डिसकॉशन कर सकते हैं तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि में भी ऐता हो सकता है कि आप सच्चाई से आप परिचित हूँ तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ अफगत कराना चाहती हूँ और एक रिक्वेस्ट भी करना चाहती हूँ कि जो आपकी पॉलिसीज है वो लोगों तक नहीं पहुच पा रही है इसके लिए एक डेलिगेशन की टीम बनाई जाए अगर वो महिलाओं के लिए पॉलिसीज ह अगर नहीं है क्योंकि अगर हम आज जमीन पे उतर के देखते हैं तो कहीं किसी को मदद नहीं मिलती हूँ मैं मेडिकल प्रफेशन से बिलॉम करती हूँ और मैं आज जो प्रदेश में मेडिकल की स्थिती है उसके बारे में भी आप लोगों को अवगत कराना चाहूंगी जौनपूर जनपट का जो मिडिकल कॉलेज है उसके बारे में तो कई बार सदन में चरचाए हो चुकी है कि वहाँ पिस फिर्फुद घाटन हुआ है और आज तर कोई काम शुरू नहीं हुआ है लेकिन साथी साथ में ये बताना चाहती हूँ कि आपकी एक दूसरी पॉलिसी है जिसमें गंभीर बिमारियों में लोग मदद की आस लगा करके रखते है आज मैं इस सदन के माध्यम से आपसे पूछना चाहती हूँ क्या उसका कोई समय निर्धारित किया जाएगा एक गंभीर बिमारी का व्यक्ति कितने टाइम तक उसका वेट करता रहे कितने दिलों तक उसका वेट करता रहे हाल हम अपने कितने लोगों को इस कारण से खो दे रहे हैं क्या सरकार उसका जवाब देगी साथी साथ मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि गंभीर बिमारियों में cancer सबसे जादा common है और cancer की treatment को मैं थोड़ा का आप लोगों से share करना चाहूंगी कि उसमें सबसे पहले हम एक neo adjuvant therapy देते हैं या तो वो chemotherapy होती है या वो radiotherapy होती है उससे हम कोशिश करते हैं कि वो जो cancer का element है वो छोटा हो जाए वो concise हो जाए ताकि कई बार ऐसा भी होता है कि वो उससे ठीक भी हो जाता है patient लेकिन कई बार ऐसा होता है कि उससे हम उसको disease को छोटा करके बाद में उसका surgical intervention करते है आपकी जो अनुदान की नीतिया है उसमें 6 महीने का अमे लिया जा रहा है क्या एक cancer का patient 6 महीने तक बेट कर पाएगा कि उसका अनुदान आए तब वो अपनी surgery करा है मैं आज इस सदन के माध्यम से आप लोगों से अनुरोद करना चाती हूँ कि इस पे शंशोदन दिया जाए इस policy से जनता की मदब नहीं हो पारी है लोगों के पास सकते वो मदब नहीं पहुच पारी है थैंक यू डॉक्टर आगी नहीं हुआ कंभीर बिमारें पर लोगों की मदब की जहां ग्रामीर नहीं नहीं अवेलेबल नहीं उन्होंने उनकी मदब की आज वोट में बोल नहीं है आज मौने हकी दुहाई मांग रही है क्या सरकार उनकी मदब करेंगी आज हमारी आगन वाड़ी की जो महिलाएं है वो कह रही है कि आपकी अरे कंप्रेंट नहीं करी है किसी किसी के साथ और सारी बात की सब ने बोला है मेहंगाई की कारण उनकी कमर मेरीं भी आप आखी तक बैठेंगी आज जब मार्केट में पेल 200 रुपे किलो है रिफाइंड ओयल तो उन्हें सिर्फ 120 रुपे मानक मिलता है आज जब मूम की डाल मार्केट में 100 रुपे किये तो उन्हें सिर्फ 69 रुपे मिलता है आज जब मार्केट में आलू 20 रुपे किलो है तो उन्हें सिर्फ 7 रुपे मिलता है आज उनकी मांगों को कौन सुनेगा, कौन उनकी दुहाई को सुनेगा मैं साथी साथ बात करना चाहूंगी N.R.L.N. की जो हमारी बेने हैं जुनों ने आपके चुनों के दोरान, आपकी रैलियों में धेर सारी धेर जुटाने का काम किया आज उनकी मांगों कर रही है, आज उनकी दुहाई बोल रही है, कौन सुनेगा उनकी बातों को मैं बहुत गर्वित महसूस करती हूँ कि जिस समय बाशपा की सरकार ग्रामें छेत्रों में बिजली का टौती करने में व्यत्त थी उस दौरान मेरे छेत्र से कई सारे बच्चे हैं जिन्होंने बोर्ड में 95% अबब मार्स ठोर किये और साथी साथ आपका जो नेशनल एग्जामिनेशन होता है मेडिकल का उसमें साथ से दस बच्चों ने उसमें रांप निकाला है तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हैं और साथी साथ Insya 2 कहना चाती हो जो कि मैंने पिछले सदन में भी कहा था ता किándra mean ईलाकी के बच्चे कहीं से भी माल्सिक रूप से चहरी बच्चों कम नहीं है है लेकिन आज उनके पास वह विवेश्ता नहीं है आज स्कूल मादमिक हो प्राम कि यो उनके रास्तों को में रास्तों से नहीं जोड़ा गया है आज जब उनके परिवार वाले उनके घर वाले उन्हें sapu तक छोधने जाते हैं वह रोट पर उनके मैं साथी ताथ बोलना चाहूँगी यह जीरो टॉलरेंस की सरकार है और आदर्निया अमारे मंत्री जी ने कहा था कि जीरो टॉलरेंस की डेफिनेशन यह नहीं है कि कोई अपराग नहीं होगी जीरो टॉलरेंस की डेफिनेशन यह है कि सरकार अगर इस तरीके की चीज़े होती है तो उसमें तुरंप और चक्त करवाही करेगी लेकिन आज जो मैंने 56 में मां उठाई उसमें अपराइयार नहीं हुआ और इस तरीके की बहुत सारी केसे हैं जिसमें महिनाओ को राद राद घर खाने पे बिठा के रखते हैं और उनकी कोई अपराइयार नहीं लिखे जाती है कोई मां को नहीं सुना जाता है उसमें सरका इसे अंजान हूं तो आज थानों पे सिर्फ और सिर्फ वसूली भाई बैठे हैं और रक्षब भक्षब बने हुए हैं कृपया करके इसका भी निवारण निकाल दे तो मैं बहुत-बहुत अभारी रहूंगी आपकी earth…. आप देगे in और अपने देश की महिला ओं के यह बोलू आप देए बोड़ो प्रदेश कine आप देविया ने सीकता हुआं है गए। मिष्टश कों आप देश के महीला ओं की यह बॉलने चाहुआं की वहिकरchn Mass-K- pudur अब गोविन्ना आएंगे धूत बिठाए बैठे शकुनी समस्तक दिख जाएंगे सुनो ग्रौपदी शत्र उठालो अब गोविन्ना आएंगे होट सीदिये हैं जनता के कानों पर पहरा भी है तुम ही कहो ये अश्व तुम्हारे किसको क्या समझाएंगे सुनो ग्रौपदी शत्र उठालो अब गोविन्ना आएंगे अब गोविन्ना आएंगे बहुत बहुत ज़्यवाद है